असलाम अलेकुम वेलकम और वेलकम बैक टो माई चैनल है है दराबादी टंग्स किचन आज हम बनाएंगे मतन बिनिस का सालन मतन बिनिस फल्ली का सालन है दराबादी स्टाइल में तो चलिए इसके लिए क्या क्या लगते देख लेंगे हम तो सब में पहले हम बनिस की फल्ली को यह देखिए बनिस की फल्ली को हम कट करके ले लेंगे अब हम कुकर चडा लेंगे गैस पर इसमें हम मेडियम साइज की प्यास दाल देंगे गोश दाल देंगे हम इसमें मटन दाल देंगे जितना आप चाहे अपनी मर्जी के साब से दालिए आप मटन अदर ग्लेशन का पेज दाल देंगे वन स्पून हल्दी पादर दाल देंगे एदा स्पून अब हम इसमें लाल मिर्च पादर दाल देंगे दो स्पून लाल मिर्च पादर दाल रिमाई अब हम इसमें नमक आट कर देंगे वन स्पून नमक दाल देंगे नमक और मिर्च आप अपने टेस्के साब से लीजिए अब हम इसमें कोकिंग ओल दाल देंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम इसको कुछ देर तक हम इसी तरह से इसको भून लेना थोड़ी मिर्ची की स्मेल खतम होए तक भून लेना इसको अब हम इसमें टमाटे दाल देंगे दो बड़े सा इसके टमाटे कट करके लेली में अब हम इसमें मेथी की भाजी दाल देंगे एक मुठी बड़ी मेथी की भाजी है इसको अच्छा दोके लेली में अब हम इसमें पानी आट कर दींगे एक ग्लास जितना पानी आट करी मैं अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अविन अब हम कूकर का ढदींगे लगादेगी गोश्गेल्य तक पका लिए लिए तरहाई ब हम इसको तल लिए एक बैन अब जब भी आप बिनिस की फली बना रहे तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ किजिए इंशाला आपको ज़रूर पसन आएंगी को को किंग ओयल दाल दी में हलका गरम होगा तेल आप इसमें हम फली दाल दींगे अच्छे से पानी को निधार लेके दालिए अच्छे से मिला लेंगे हम तेल में दालने के बाद में पांच मिनट तक इसको हम तेल में फ्राई कर लेंगे बिनिस की खली को पांच मिनट हो गया पांच मिनट प्ले प्राई कर लिए अभी हम इसको दूसरे प्लेट में निकार लेंगे प्रेसिपिक आपको कामिट में जरूर बताएं निकाल देंगे भी की ब्रेसिपट आपको कमेंट में जरूर बताईये दूसरे सालनों में यूज़ कर सकते हैं यह देखिए कोकर का धकन निकाल दी में पानी सुग गया इसमें का अब जरा हम भुर लेंगे इसको प्याज और टमाटोरों को प्याज और टमाटे भुने गए और थोड़ा भुने जाना फली दालते ना हम तो इसमें गल जाता वह भी अब जो हम फली तल के रख लिये थे वह दाल दींगे इसमें अलू दाल दींगे एक बड़े साइस का अलू ली में आप चाहे तो दो या एक आप अपनी मरजी के सबसे दाल सकते कोटमिर दाल दींगे थोड़ी सी कि अब पानी के अग्राट गर्वाइब फ्ली की विंगे замечie the big ㅋㅋㅋ अब आधा ग्लास जितना पाना दालां दींगी मैं जायए अग्चा ठीडिक किउए आधा ग्लास जितना पाने दालेंगे अच्छे से मिक्स हो गया अब हम इसको अधकन लगा के आलू और फली गलने तक फका लिए अभी चेक कर लिए हम यह देखे पाने सुग्यास में का पूरा गोश भी गल गया फली भी गल गया और आलू भी गल गया अच्छे से अच्छे से मिक्स कर लिंगे इसको भुनने की भी जरूत नहीं है टमाटे सब अच्छे से गले गए देख सकते हैं अगर आपको थोड़ा लोज होना है तो आप इतनी ड्राइ मत कीजिए वैसे ऐसे इसी तरह से बहुत अच्छी रिखती नए आपको थोड़ा लोज होना तो खोड़ा ग्रेवी रख लीजिए आप पानी दाल के अभी हम डिशॉट कर लेंगे अच्छे से रेडी हो गई तो चलिए डिशॉट करेंगे इसको हम यह देखे इसका क्लोज अफ लूप तो यह थी आज की रेसिपी मतन बिनिस की फरली का सालन हाइदराबादी स्टाइल में पूरी वीडियो देखने के बाद आपको रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए थैंक्स पर वाचिंग मिलते हैं अगली वीडियो में अल्ला हफीज